हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है Tapti Study Classes चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश भोपाल द्वारा जारी राष्ट्रीय सर्वेक्षण, जो राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण 2021 है, उसके लिए प्रैक्टिस पेपर सेकंड देखने वाला है, ठीक है। यहाँ पर हम कक्षा 10वीं इंग्लिश का देखने वाले हैं। इसके पहले हम जो प्रैक्टिस पेपर सेकंड था हिंदी का भी देख चुके हैं, उसके सारे आंसर्स की हमने देख लिए हैं। चलिए शुरुआत करते हैं और साथ ही सभी कक्षा 10वीं के विद्यार्थियों के लिए अनिवार्य है, ठीक है। तो आपको स्कूल से भी बताया गया होगा, आपको इसको सॉल्व करना है। इसके पहले जो सेट पेपर वन था उसके भी आंसर्स हम देख चुके हैं प्लेलिस्ट की, वहाँ पर मैंने प्लेलिस्ट में सारे वीडियोस अपलोड कर दी है फर्स्ट के क्वेश्चन पेपर सेट वन के, तो आप वो भी देख सकते हैं। चलिए सेट टू के स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन यहाँ पर है, आपको एक पिक्चर दिख रही है, इसमें आपको बताना है ये जो choose a word for the picture, इसके लिए कौन सा वर्ड करेक्ट है आपको बताना है। तो थोड़ा सा इमेज देख के आप पहचान गए होंगे किस प्रकार से दी गई है। पिक्चर को देखते से आपको याद हो गया होगा कि आपने इसे कहीं देखा है, ठीक है। तो आपको ऑप्शन दी है, वॉल्फ है, रेट है, क्रोकोडाइल है, मंगूस है। आपको बताना चूहा, काकरोच वगैरह। तो ये तो क्या है, मंगूस है, ठीक है। यहाँ पर आप देखा होगा मंगूस जिसको हम कहते हैं, सांप से इसकी दुश्मनी होती है, तो ये बिल्कुल चित्र उसी का है, ठीक है। तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। If terrible means very bad, यदि टेरिबल यानी क्या होता है, खतरनाक या थोड़ा भयानक को बोलते हैं, यानी बहुत बुरा को, ठीक है, वेरी बैड होता है। तो यदि which of this means very funny, तो इनमें से कौन से शब्द का मतलब होगा बहुत मजाकिया या बहुत फनी हो, ठीक है। तो लाफ यानी तो हंसना होता है, तो हिलेरियस का मीनिंग क्या हो जाता है, बहुत फनी हो तुम, तुम बहुत ज़्यादा मजाकिया हो, इसको हम बोलते हैं हिलेरियस, ठीक है। आपका ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। उसके बाद तीसरा चलते हैं, which of this can replace the underline word in the sentence below, इनमें से किस वर्ड को हम रिप्लेस कर सकते हैं। Priya's dogs chased her cat across the garden. देखिए इसमें अंडरलाइन वाला वर्ड तो नहीं दिया है, परंतु इसका रेन जो राइट आंसर होगा क्या होगा, रेन आफ्टर होगा, ठीक है। तो क्या होगा, रेन आफ्टर होगा। उसके बाद आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। Which of these would be an appropriate question before the sentence below, yes he does. इसके लिए आपको सही अप्रोप्रिएट क्वेश्चन ध्यान से देखना है। एग्जाम में भी ये कई बार पूछा जाता है इसी प्रकार से, तो इसको क्वेश्चन मार्क होता है, मतलब इसमें हम किस प्रकार से क्वेश्चन इसको करेंगे। यस ही डस मतलब does Tom know how to swim, क्या जानता है टॉम की कैसे तैरते हैं, ये क्वेश्चन। यस ही डस मतलब हाँ वो जानता है, ठीक है। तो ये आपको आंसर है, इसको आपको क्वेश्चन में बनाना होता है, ये अप्रोप्रिएट क्वेश्चन दिया आपको, ठीक है, ये कहलाता है। उसके बाद पांचवा क्वेश्चन देख लेते हैं। Complete the given sentence in such a way that a supporting thought is expressed dash there are people running and managing them. इसका आंसर क्या हो जाएगा आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number C, wherever there are computers, कहाँ पर, जहाँ पर क्या है कंप्यूटर्स है, ठीक है। There are people running and managing them, जहाँ पर पब्लिक उसे मैनेज करती है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर देखने से पहले यदि आपने हिंदी के नहीं देखे हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है प्लेलिस्ट की, वहां से जाकर हिंदी का प्रैक्टिस पेपर सेकंड कंप्लीट कर लीजिए। इसके अलावा यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा हो तो जल्दी से कर लीजिए, जिससे आपको NAS servey के जितने भी प्रैक्टिस टेस्ट पेपर हैं वो सारे आपको सॉल्यूशन मिल सके, वो भी फुल एक्सप्लेनेशन के साथ में। इसके साथ ही अपने दोस्तों को शेयर कर दे वीडियो ताकि उनकी हेल्प हो, और वीडियो को लाइक भी कर दे जल्दी से। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को।
ठीक है, आपको बताना है choose a word to complete this sentence meaningfully. तो आपको एक चूज करना है इसमें से वर्ड जो सेंटेंस को मीनिंग रूप से कंप्लीट करे। ठीक है, इसका आंसर आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, through. We looked through the glass window to see who was in the house. ठीक है, यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा थ्रो। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है। ठीक है, यहाँ पर आपको जो सेंटेंस है, which sentence contain a pair of words that are opposite in meaning. कौन सा सेंटेंस कवर कर रहा है अपोजिट वर्ड्स के मीनिंग को, पेयर बना रहा है, जोड़ा बना रहा है मतलब। ठीक है, तो ये ऑप्शन नंबर यही होगा, a vague explanation sometimes has the precious objectives of confusing people. ठीक है, बहुत बार, कई बार एक्सप्लेनेशन केस में हम ऑब्जेक्टिव में जो होते हैं बहुत सारे बच्चे या पीपल्स लोग क्या होते हैं, कन्फ्यूजन होते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट की ओर बढ़ते हैं। Choose the appropriate word to complete the given sentence. इसके लिए हमें चूज करना है he sprained his ankle dash playing the game of kabaddi. ठीक है, यहाँ पर आपको बताना है क्वेश्चन नंबर एट का आंसर, तो हो जाएगा option number D while. He sprained the ankle while playing the game of kabaddi. Ankle यहाँ पर होता है। ठीक है, दूसरा वाला होता है जो स्प्रे हम बोलेंगे एक टाइप से। Which of the following has the same sound as in cream. Cream के जैसा ही कौन सेम साउंड कर रहा है आपको बताना है, तो वो है ग्रीड। ठीक है, यहाँ पर which of the following has the same sound as in cream, तो ग्रीड हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा। उसके बाद है question number ten, choose the correct pair of words to complete the sentence. Correct pair choose करना है। ऑप्शन नंबर बी बीट्रेड। ठीक है, betrayed, my friend betrayed me by telling my secret to someone else, ये हो जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह का देख लेते हैं किस प्रकार से है। Read the sentence below and look at the underline words. आपको जो अंडरलाइन वर्ड है people uses, this days many people uses computers to do their jobs. वर्तमान में या इन दिनों लगभग सभी लोग क्या यूज़ करते हैं, अपने जॉब्स में कंप्यूटर्स का प्रयोग करते हैं। तो choose the correct way to write the underline words. आपको यहाँ पर यूज थोड़ा सा जो पीपल यूजेस दिया है उसको करेक्ट करना है, किस प्रकार से वो करेक्ट होगा। तो पीपल यूज, ठीक है, क्या आ जाएगा, पीपल यूज, यूजेस नहीं आएगा, ओनली यूज आ जाएगा, क्योंकि पीपल ये बहुत सारे लोग हो गए। तो choose the antonym of the underline word which is most relevant to the sentence below. जो अंडरलाइन वर्ड है उनको हमें देखना है तो वैल्यूएबल है। As technology continues to evolve with things which are valuable today may be thrown away tomorrow. ठीक है, तो इसमें आपको बताना है, तो यहाँ पर जो वर्ड आ रहा है इसमें आपको देखना है। ठीक है, तो यहाँ पर ऑब्सोलेट हो जाएगा। ठीक है, ऑब्सोलेट, यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी। चलिए थर्टीन है, do not use the medicine if the printed neck band is missing और ब्रोकन। इसमें एक सेंटेंस यहाँ पर अटैच किया है कि जो मेडिसिन है वो हमें कब बहुत सावधानी पूर्वक लेनी होती है। तो this sentence above can be written as, इसको किस प्रकार से और लिखा जा सकता है आपको बताना है। तो इसको किस प्रकार से लिखा जा सकता है, the medicine must not be used if the printed neck band is missing और ब्रोकन। हमें मेडिसिन यूज नहीं लेना चाहिए जब तक उस पर जो डेट हो वो बराबर प्रिंट ना हुई हो या उसका जो है टूटा हुआ थोड़ा बहुत। ठीक है, तो जो मैन्युफैक्चरिंग में प्रॉब्लम हो जाती है कई बार उसके कारण।
चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। Choose a word to complete this sentence meaningfully. हमें कोई वर्ड चूज करना है जिससे सेंटेंस कंप्लीट हो, मीनिंगफुल बने। I reminded dash to bring an umbrella. तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, them. I remind them to bring an umbrella. मैंने उसे याद दिलाया कि क्या रखे, अम्ब्रेला रखे। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, choose the correct word to complete this sentence. आपको यहाँ पर करना है। This cheetah the fastest animal on earth is also known for dash tendency to tire quickly. इसमें से आपका ऑप्शन क्या आएगा आपको बताना है, तो वो होगा इट्स, ठीक है, इट्स टेंडेंसी, इसकी टेंडेंसी के लिए भी जाना जाता है। अब आप नेक्स्ट में भी आपको इसी प्रकार से करना है। Choose word. Sarla has gone to attend the school dash, यहाँ पर क्या आ जाएगा आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में आपका क्या आ जाएगा, एनिवर्सरी, ठीक है, attend the school anniversary, option number C. चलिए इसके बाद देख लेते हैं। नेक्स्ट है the football team lost heart after their captain was injured during the game. तो आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है, मीनिंग जो अंडरलाइन एक्सप्रेशन किया है लॉस हार्ट, इसमें क्या आएगा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, option number D, felt discouraged, ठीक है, क्या आ जाएगा यहाँ पर, फेल्ट डिस्करेज। चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन है, यहाँ पर आपको पेयर है वो बनाना है correct pair. When the car is standing still it is, यहाँ पर क्या आएगा आंसर आपको बताना है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, स्टेशनरी, यानी ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि सब में स्टेशनरी तो ऑप्शन नंबर बी की स्पेलिंग करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की ओर। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, my aunt lives in a house on a steep hill, it was an arduous journey up the hill to reach her house. Seeing us puffing and panting, my aunt serves us cool and refreshing lemonade. ठीक है, आपको बताना है in the above sentence arduous probably means, यहाँ पर आर्डुअस जो मीनिंग आ रहा है इसका प्रॉपरली मीनिंग क्या है आपको बताना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन तो डिफिकल्ट एंड टीरिंग हो जाएगा आंसर ना ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस, given below are four sentence, आपको चार सेंटेंसेस दिए गए हैं, इनमें से आपको राइट सेंटेंस चूज करना है जिससे क्या हो अरेंज हो जाए मीनिंगफुल के रूप में। Anita and Madhu made paper boats, Anita और मधु ने पेपर की बोर्ड बनाई। Next day the houses were surrounded by rain water, अगले दिन क्या हुआ, पानी आया, आ, मतलब चारों ओर पानी आ गया घर के, ठीक है। It rained heavily in the night, और उस दिन रात में क्या हुई थी, बहुत भारी वर्षा हुई थी। They sailed their boats in the rain water, उन्होंने अपनी, अ, जो नाव है वो कहाँ पर छोड़ दी, पानी में छोड़ दी। तो अरेंज करते हैं हम किस प्रकार से सेंटेंस बनेंगे। तो सबसे पहले आपको किस प्रकार से सेंटेंस को जमाना है वो देख लेते हैं। तो, अ, क्या होगा सब, क्योंकि, अ, कब बनाई होंगी उन्होंने, जब उन्होंने बरसात को देखी होगी। तो सबसे पहले, अ, it rained heavily in the night, ठीक है, उस दिन रात में क्या हुई, बहुत भारी वर्षा हुई। फिर सेकंड हो जाएगा अनीता एंड मधु, अ, यहाँ पर आपको जो next day the houses were sounded by, पहले बरसात हुई बहुत ज़्यादा, उसके बाद में क्या हुआ, घरों में पानी आया। फिर अनीता और मधु ने क्या बनाया, बोर्ड बनाया, उसके बाद में उन्होंने अपनी बोट उसमें कर दी, ठीक है। तो ये थ्री टू वन फोर यानी option number D right answer हो जाएगा। In which of this sentence in the underlined word not a verb, इनमें से कौन सी एक वर्ब नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में बहुत सरल सा क्वेश्चन है, तो वो है प्रिटी। यहाँ पर ये क्या है, एडजेक्टिव है। प्रिटी यानी यहाँ पर सुंदरता होती है, और सुंदरता वर्ब नहीं होती, विशेषण होता है, यानी यहाँ पर एडजेक्टिव फॉर्म में।
ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर है, प्रीटी नहीं है एक verb. Choose a word to complete this sentence, आपको एक वर्ड फिर से चूज करना है क्वेश्चन नंबर 22 में। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर देख लेते हैं किस प्रकार से आप लिखोगे। तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा राइट आंसर, रिलीज्ड, यानी यहाँ पर जो है, अ, रिलीज करना, छोड़ना, ठीक है, बाय द पुलिस, पुलिस के द्वारा उसे क्या किया गया, innocent people were released by the police, जो इनोसेंट थे उनको छोड़ दिया गया, ठीक है। Choose the word that complete the sentence meaningfully, फिर से आपको चूज करना है। Imran why did you give me the book, तुमने मुझे बुक क्यों दी थी। Simran I gave it to you dash Salma asked me to, तो क्यों मैंने तुम्हें दी थी, क्योंकि सलमा ने मुझसे कहा था। अब इंग्लिश में मीनिंग में सेंटेंस आपको फुल अप करना है, तो ये हो जाएगा because, because Salma asked me to, मतलब सलमा ने मुझसे कहा था। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 24। We attached colour buttons to the children's collars according to their group name said the group leader. देखिए यहाँ पर क्या किया गया है, कलर बटन्स को अटैच किया गया है चिल्ड्रन के कॉलर्स के अकॉर्डिंग, मतलब उन बच्चों के कॉलर के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर आपको मैच करना है ग्रुप लीडर को, ठीक है। तो which of the following correct punctuation for the above sentence, तो ये जो सेंटेंस बनाया गया है इसमें अबव सेंटेंस के हिसाब से जोड़ना है, कंजक्शन यानी संयुक्त वाक्य के हिसाब से इसको किस प्रकार से आप अरेंज करोगे वो आपको बताना है। तो कौन सा इसमें से करेक्ट है, तो वो है option number C, we attached colour buttons to the children's collar according to their group names said the group leader. ऐसा किसने कहा, ग्रुप लीडर ने कहा कि हमने अटैच कर दिया कॉलर में ताकि पहचान अच्छे से हो जाए जल्दी से कि ग्रुप मेंबर्स किस प्रकार से। चलिए आपको फिर से यहाँ पर एक मीनिंगफुल सेंटेंस चूज करना है, children dash playing in the park, बच्चे क्या कर रहे हैं, पार्क में खेल रहे हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा children are playing in the park, continuous में है तो ये कंटिन्यूस हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 26, the club members dash for their climb up Mount Everest next month. जो क्लब मेंबर्स है वो कहाँ जाने वाले हैं, माउंट एवरेस्ट पर अगले महीने चढ़ाई करने के लिए जाने वाले हैं। इसमें सही आपको पुटअप करना है तो वो है आर प्रिपेयर्ड। यहाँ पर वर्ब फॉर्म और हेल्पिंग वर्ब क्या हो जाएगी, are prepared for their climb up, उनकी प्रिपरेशन चल रही है क्लाइंब अप पे जाने के लिए। Choose a word to complete the sentence meaningful, फिर से है landlocked Bhutan is situated dash the eastern Himalayas and is mostly mountainous and heavily forested. जो भूटान क्षेत्र है वो कैसा है, थोड़ा जो इलाका है वहाँ का हिमालय और ज़्यादातर माउंटेन से घिरा हुआ है, थोड़ा जंगलों में भी, ठीक है। तो यहाँ पर सही वर्ड मीनिंग क्या हो जाएगा, इन, यहाँ पर इन में है, ठीक है, इन द ईस्टर्न हिमालयस मतलब उस साइड की ओर में है, ठीक है। तो यहाँ पर में आ जाएगा। चूज द आपको फिर से करना है। I can not find my notebook dash and I have looked for it, मैंने मेरी नोटबुक नहीं देखी और मैं उसको ढूंढ रही थी, ठीक है। तो यहाँ पर उसके लिए मैं मतलब खोज में लगी हुई थी। तो ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा anywhere everywhere. I can not find my notebook anywhere, मैंने कहीं पर भी नहीं देखी इसलिए मैं उसे सारी दूर ढूंढा। I looked for it everywhere मतलब उसके लिए मैंने सारी जगह देखी, ठीक है, कहीं नहीं मिली तो मैंने बहुत सारी जगह उसकी देखी। If you don't start now we you won't arrive in time, तो आपको उसमें बताना है you won't arrive in time, इसको कंजक्शन में आप यदि ऐड करते हो सेम मीनिंग में तो कौन से सेंटेंस की सेम मीनिंग हो रही है आपको बताना है क्वेश्चन नंबर उनतीस में। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का आंसर देख लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा अनलेस यू स्टार्ट नाउ, ठीक है। इसके बाद बढ़ते हैं थर्टी की ओर। The union government has declared many of these islands are as reserve areas for tribal groups के लिए बहुत सारी यूनियन गवर्नमेंट ने डिक्लेयर करा है। तो ये आपको सेंटेंस अरेंज करना है, ठीक है। इस प्रकार से आपको दिया गया है क्वेश्चन में, तो इसके लिए सही सेंटेंस क्या होगा, option number D, many of these islands have been declared as reserve areas for tribal groups by the union government, ठीक है। चलिए एक स्टोरी दी है, एक ओल्ड मैन के बारे में बताया गया है जो कहाँ पर शहर में रहता था और जो यहाँ पर है थोड़ा सा क्रिकेट का भी है, जैसे प्लेयर्स के बारे में, गेम्स के बारे में, थोड़ा सा क्रिकेट के बारे में बताया गया, ठीक है। तो ये वर्णन है, इसको आप अच्छे से पढ़ ले, बहुत सारी चीज़ें इसमें आपको मिलेगी, ठीक है। आप इसको डीपली अच्छे से आ, करेंगे, रीड करेंगे, उसके बाद में आपको सारी चीज़ें इसमें मिल जाएगी। इसके हम क्वेश्चन आंसर की ओर ध्यान देते हैं, ठीक है। यहाँ पर जैसे आप चैप्टर पढ़ोगे आपको सारी चीज़ समझ में आ जाएगी। During which part of the day did the boys play cricket, मतलब uh, जो बच्चे हैं uh, किस पार्ट में क्रिकेट खेलते थे, मतलब समय उनका क्या था क्रिकेट खेलने का, ठीक है, टाइमिंग बताना है। तो वो नाइट में खेलते थे जब उनका सब कुछ हो जाता था उसके बाद में, तो in the night. Where did the boys play, question number thirty two आपको आपको बताना है कहाँ पर खेलते थे वो, in the street outside old man house, मतलब जो बूढ़ा व्यक्ति था उसके घर के सामने, जैसे शुरुआत में ही बताया गया था। तो चलो इसके बाद है how much money did he promise to give the boys in the beginning when he made the deal, कितने रुपए प्रॉमिस किया बॉयज़ को कि मैं इतने दे दूंगा uh, जब डील हुई थी, ठीक है, आपको बताना है। तो पैसों के बारे में बात की गई है, ठीक है। तो कितने, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ एवरी वीक, मतलब हर हफ्ते के कितने रुपए, ट्वेंटी फाइव रुपीज़। ये आपको उसमें जब वहाँ पर आप पढ़ोगे थोड़ा उसमें मिल जाएगा, ठीक है। What did the old man really want from the boys, old man क्या चाहता था बॉयज़ से, मतलब उसको क्या थी, तो he wanted them to stop playing cricket near his house at night. वो चाहता था कि ये बंद कर दे, जो क्रिकेट रात में खेलते वो मेरे घर के पास से खेलना बंद कर दे, ठीक है, ऐसा चाहता था, उसकी इच्छा थी। उसके बाद थर्टी फाइव पे how did the boys probably feel at the end of the story, कैसा फील करते हैं, angry that every angry that every were being paid less, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आपको यहाँ पर लिखना है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, आपको एक पैसेज दिया गया एक एक्टर के बारे में जो कन्नड़ फिल्मों में उन्होंने किया है, स्नेह अंजलि जो उनकी फिल्म थी, ठीक है। यहाँ पर उनकी बहुत सारी चीज़ें भी बताई गई जो उनकी क्वालिटी डिसेबिलिटीज़ उनमें थी, तो वो चीज़ों से उन्होंने कैसे फेस करा, आ, उन मतलब लिपसिंग उन्होंने बहुत अच्छी कर लेते थे, जैसे डायलॉग्स में देखकर ही किसी भी चीज़ को पढ़ ले, मतलब अपने वर्ड में इस प्रकार से वो बयां करते थे। आ, एक तरीके से कह लीजिए जैसे सामने वाला व्यक्ति कोई बात कर रहा है उसकी पूरी चीज़ें वो समझ जाते थे वो क्या बात कर रहा है, ठीक है, इस प्रकार से उनमें क्वालिटीज़ थी। तो ध्रुव यहाँ पर है, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स करते हैं। Dhruv approached producer Siddharamu who decided to try try him out which expression can replace try him out की जगह पे हम क्या रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है? आपको बताना है तो कुछ वर्ड होते हैं जिनको हम रिप्लेस कर सकते हैं। गिव हिम अ चांस तो उन्होंने क्या सोचा कि इस व्यक्ति को, ध्रुव को एक चांस मैं ज़रूर दूँगा, ठीक है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन होगा गिव हिम अ चांस। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है। From this article we can say that Dhruv, इस आर्टिकल को देखकर हम क्या कह सकते हैं या इस आर्टिकल को पढ़कर हम क्या कह सकते हैं? तो हम कह सकते हैं was confident and determined to beat his disability. हम अपनी डिसेबिलिटी को, जो हमारी अयोग्यता है, जो हमारे उसमें थोड़ी सी अनकंफर्टेबिलिटी है, उसको हम दूर कर सकते हैं हमारे दृढ़ निश्चय और हमारे आत्मविश्वास से, ठीक है। ये उन्होंने करके दिखाया। उनमें बहुत सारी डिसेबिलिटीज थी, परंतु उन्होंने उसको दूर किया और एकदम लिपसिंग को इस प्रकार से अपनाया बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, what is the likely impact on readers after reading the article. क्या इफेक्ट पड़ेगा जब ज़्यादातर जब वो पढ़ेंगे इसको पढ़ने के बाद में, तो होगा the blind will be encouraged to follow their dreams. मतलब यदि आपके सपने सच्चे हैं, आप उसको इनकरेज, कोई भी आप अपने सपनों को पा सकते हो, ठीक है। ये आपके लिए महत्व नहीं रखता आप में क्या डिसेबिलिटीज हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, which of these expressions describes Dhruv's story. तो इनमें से जो ध्रुव की स्टोरी है वो किस प्रकार से डिस्क्राइब होती है कि happiness is not readymade, you have to tailor it. खुशियाँ नहीं मिलती हमें बनी बनाई, हमें क्या करना पड़ता है, उन्हें बनाना पड़ता है। जैसा टेलर कपड़े हमें बना के देता बिल्कुल वैसे ही कपड़ों के, के अनुसार तुलना की गई कि कपड़े यहाँ पर रेडीमेड नहीं मिलते, हमें टेलर से सिलवाना पड़ता है, उसके लिए हमें मेहनत करनी होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, Dhruv dropped out of college because, यहाँ पर ध्रुव ने कॉलेज को क्यों ड्रॉप कर दिया था, क्योंकि वो लेक्चर नहीं समझ पा रहा था, इसी कारण उन्होंने क्या करा, ड्रॉप आउट करा। तो he could not understand what the lectures were saying, क्या कहा जाते हैं वो नहीं समझ पा रहा था। चलिए, people discourage Dhruv from becoming an actor as they felt that, क्यों ऐसा करते थे लोग, उसे नहीं करना चाहते थे क्योंकि he would fail and as a result feel bad about his disability, वो uh, उसकी डिसेबिलिटी के कारण उसको कास्ट नहीं करना चाहते थे। चलिए आपको एक क्वेश्चन जो पोस्टर है वो दिया गया है, उसके संबंधित कुछ क्वेश्चन है, ठीक है। ये पोस्टर को देख लेते हैं। Konark dance and music festival है 2008 का, ट्वेंटी थर्ड यानी तेईसवां कोणार्क डांस और म्यूजिक सम्मेलन यहाँ पर हुआ था। तो ये चीज़ें इसमें बताई गई हैं इसके ऊपर ही, ठीक है। थोड़ा सा पोस्टर पे ध्यान दे देते हैं, इससे भी क्वेश्चंस आपको बनते हैं। तो आपको पोस्टर को रीड करना है और उसमें आपको बोलना है इनमें से कौन सी चीज़ें स्टेटमेंट ट्रू है। 42 में बताना है इनमें से आ, कोई एक ना एक सही है, तो वो है the Konark dance and music festival is a three day event that takes place every year. तो ये हर साल होता है तीन दिन के लिए, तीन दिवसीय महोत्सव हर साल आयोजित किया जाता है, ठीक है। आपका right answer option number A. इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, on which day is the Odissi dance going to be performed by two people. दो लोगों के द्वारा हो रहा है ओडिसी डांस, तो ये किस दिन आयोजित किया गया? तो ये आयोजित किया है बीस फरवरी को, यानी ट्वेंटी फरवरी को, option number B. Who is going to play the tabla in the Satvik Veena recital, तो कौन प्ले कर रहा है आपको बताना है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर में पूछा गया है तो वो है मिस्टर राम मिश्रा। कौन है? Mister Ram Mishra, option number A. चलिए आगे हैं। The main purpose of this notice is to, इसमें मेन पर्पस जो नोटिस चस्पा किया गया है या पोस्टर, उसका मेन फोकस क्या है, किस लिए किया गया है? Attract viewers to attend this program, कि वो ज़्यादा से ज़्यादा आए और प्रोग्राम को अटेंड करें। चलिए इसके आगे हैं, आपको एक पैसेज दिया है, with dry lips parched throat ink stain fingers and exhaustion on one side and exhalation other, Swaminathan strode out of examination hall on the last day. Swaminathan के बारे में बताया गया है आ, किस प्रकार से उन्होंने जो है पूरी उनकी लाइफ को इनकरेज किया, ठीक है। यहाँ पर है पैसेज को पूरा रीड करें जिससे आपको कोई भी दिक्कत ना हो समझने में, ठीक है। आप इसको समझे अच्छे से तो आपका आंसर बन जाएंगे। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स से। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स में सबसे पहले आपको when did Swami come out of the hall, कितने बजे यहाँ पर कम आउट हॉल में हुए, तो एट फोर फोर्टी पी एम, ठीक है, चार चालीस पर वो आए अपने एग्जाम हॉल में, तो ये आ जाएगा आंसर। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, the second paragraph suggested that Swami, second paragraph किस ओर इशारा करता है या किस ओर हमें ले जाता है कि आ, क्या है, felt uncomfortable on seeing his friends still answering the paper, तो उन्हें अनकंफर्टेबल लग रहा था जब वो अपने फ्रेंड्स को देख रहे थे कि वो आंसर कर रहे हैं। Which of this is probably a better moral for the story of the old man and the tiger, तो यहाँ से क्या मोरल निकलता है, कौन सी चीज़ें आप इसमें uh, देखते हो, ठीक है, आपको बताना है। तो the wages of greed can result is irreparable loss, यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, Swami choose the second moral for the given story because it, तो आपको आंसर बताना है इसमें क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन का, तो आंसर होगा C, was more rational to his mind, ठीक है। आगे देखते हैं, on improving the little dash under the last line indicating the end till it become an elaborate complicated pattern. तो इसमें जो आपको लाइन इसमें बताना, this suggest that Swami was, Swami कैसे इंसान थे, किस ओर सजेस्ट कर रही है लाइन आपको बताना है। तो ये लाइन सजेस्ट कर रही है बोर्ड एट दैट टाइम, इस टाइम वो कैसे हो रहे थे, बोर हो रहे थे, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए एक यहाँ पर आपको बक्षेंद्री पाल है, आप सभी जानते होंगे इनको अच्छे से। आ, ये पहली भारतीय महिला थी जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की थी, ठीक है। तो भारतीय महिला के बारे में बहुत अच्छे से इनमें बताया गया है। उनका एक इंटरव्यू लिया गया था, इस इंटरव्यू से कुछ क्वेश्चन है। तो उन्होंने यहाँ पर जो चढ़ाई की थी सबसे फर्स्ट वुमेन थी, आप सभी अच्छे से जानते होंगे क्लाइंब करने वाली फर्स्ट वुमेन कौन थी, बक्षेंद्री पाल थी, माउंट एवरेस्ट पे क्लाइंब करने वाली। तो उनके बारे में उनका रिस्पॉन्स क्या था, उनकी रूरल सोसाइटी में क्या उनके बारे में सोचा करते थे, यानी महिलाओं को किस प्रकार का सम्मान दिया जाता था, तो ये सारी चीज़ें उन पर बहुत इफेक्ट करती थी, जैसे मेंटल फिजिकली दोनों, वो सारी चीज़ें इसमें दी गई, ठीक है। आप पैसेज को रीड करेंगे आपको सारी चीज़ें इसमें मिल जाएगी। चलिए इसके आप क्वेश्चन देख लेते हैं किस प्रकार से। What is Bachendri's recommendation for training people to become leaders, क्या उनकी बक्षेंद्री पाल रिकमेंड करना चाहती हैं uh, जो उनकी ट्रेनिंग है उसके लिए, ठीक है। तो आपको इसका आंसर बताना है। चलिए देखते हैं इसका आंसर।
ठीक है, चलिए इसका आंसर होगा option number B. She believes opportunities to practice leadership skills are key to developing leaders. जो ये सक्सेस हमारी सफलता की जो कुंजी होती है वो क्या होती है, हमारे लीडरशिप में स्किल्स लाती है। मतलब हमारे पास एक अच्छी सी अपॉर्चुनिटी थी बिलीव करने की, वो आपको करेज कर सकती है। चलिए, यदि चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। सबसे पहली बात, आपको वीडियो को लाइक करना है, अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे आपके सभी फ्रेंड्स की भी हेल्प हो सके। और एनएस के सारे क्वेश्चंस जो आपको प्रैक्टिस नंबर, अ, सेकंड है, टेस्ट पेपर सेकंड है, उसके सारे कंप्लीट सॉल्यूशंस आपको चैनल पे मिलेंगे। साथ ही class 10th का एनसीईआरटी syllabus के लिए वीडियोस कवर किए गए हैं, सारा syllabus कवर किया गया है, तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई, वहाँ से प्लेलिस्ट में जाकर भी आप वीडियोस को देख सकते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट जो यहाँ पर पूछा गया है। Uh, you have been a keen crusader for women in your own way. Which of the following contributes to making Bachendri Pal a keen crusader? Uh, जो यहाँ पर बताया गया है इसके लिए आपको बताना है कौन सी चीज़ें जो है सजेस्ट करी, तो वो है strong beliefs about the role of women in society. तो एक मजबूत, अ, रोल होता है सोसाइटी में महिला का, लेकिन ये सभी लोग नहीं मानते। ठीक है, उसके बाद 53 है, according to Bachendri what was the most difficult challenge she faced in her life. सबसे कठिन समय उन्होंने कब फेस करा बचेंद्री पाल के अनुसार, तो आपको बताना। ठीक है, ऑप्शन भी दिए गए हैं, तो ऑप्शन में राइट आंसर क्या होगा, अ, freeing herself from the traditional role of a women. कब उन्होंने ऐसा करा, जब उन्हें एक सांस्कृतिक महिला के रोल में निभाने पड़ा, मतलब उनको देखना ऐसा लगा। ठीक है, आगे है which of the following, uh, does Bachendri Pal consider as essential to build strong mothers. तो वो कौन सी है चीज़ें जो स्ट्रॉन्ग मदर को कंफर्टेबल करती है। ठीक है, नॉलेज ऑफ द वर्ल्ड, मतलब सारे संसार का ज्ञान, ये मदर्स को स्ट्रॉन्ग करती है बनाने में। The interviewers questions, uh, also includes, जो इंटरव्यूज के क्वेश्चंस में क्या इंक्लूड था, मतलब जो इंटरव्यू पूछने वाला था, ठीक है, उसके बारे में उन्होंने क्या किस प्रकार से इंक्लूड करा, तो the highlights of Bachendri Pal's career, उन्होंने ज़्यादातर हाईलाइट्स करी बचेंद्री पाल के करियर को। ठीक है, अच्छा चलिए इसके बाद एक पोस्टर दिया गया है, इससे संबंधित एक क्वेश्चन है, मैंने स्कूल है, it's cultural school day during December में बहुत सारे स्कूल्स का कल्चरल डे होता है, इसमें आपको कुछ दिया गया, ठीक है। चलिए क्वेश्चन है, who is likely to be the जज इन द कंटेस्ट। यहाँ पर, अ, जो है कंटेस्ट में क्या जज हो रहा है, अ, सबसे ज़्यादा मतलब ध्यान किस पर जा रहा था, तो था द एडिटर ऑफ गोकुलम। ठीक है, यहाँ पर आपका आएगा ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद है 57, which of line from the passage describes of the outcomes of the contest apart from winning rupees hundred as a prize. इसमें आपको बताना है, तो ऑप्शन नंबर आपको बता देना है कौन सा होगा। ठीक है, 57 नंबर क्वेश्चन है, तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी होगा। The prize winning entry will appear in the next issue of Gokulam. इसके बाद strictly for school going children, यहाँ पर किसके लिए, जो स्कूल जाते हैं उनके लिए स्ट्रिक्टली कहा गया है क्या, तो the above sentence like to be one of the dash for the contest. तो इसमें क्या, अ, सूट हो सकता है, तो वो होगा requirements, option number B. Gokulam is most likely to be, यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए गए इनमें से क्या आएगा आपको बताना है, तो वो आएगा अ मैगजीन। ठीक है, ये मैगजीन में कवर पेज में यहाँ पर बताया गया।
Which entry will not be accepted for the contest, कौन सी एंट्रीज नहीं ली जाएंगी तो वो आपको बताना है, तो वो होगा an entry without a declaration of originality. यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा right answer. Which of the options is suitable to complete the sentence, तो सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए कौन सा ऑप्शन सूट हो रहा है, तो वो है स्टेयर, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे हैं, the man was beaten by the dog, which of these correctly rewrites the above sentence in active voice, the dog dash the man. इसमें सेंटेंस को आपको करेक्ट करना है तो बीट आ जाएगा, the dog beat the man, ठीक है। यहाँ पर डॉग ने क्या करा, जो मनुष्य उसको काट दिया, आदमी को काट दिया। आगे है क्वेश्चन नंबर 63। चलिए इसमें है which of the words complete the given sentence correctly, this task has been equally divided between you and dash. इसमें आंसर का मी, तुम में और मुझ में ये क्या होगा, बराबर बांट दिया जाएगा, ठीक है, टास्क को दोनों को बराबर। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 64, इसमें से आपको जो है when Rohan was a small child he dash spend hours every day playing marbles in the street. जो रोहन था छोटा था तब ज़्यादा समय अपना बिताता था मार्बल्स में, कंचे खेलना जिसको हम कहते हैं पत्थर, तो उसमें, ठीक है, तो वुड यहाँ पर आ जाएगा, ही वुड स्पेंड यहाँ पर आपका आएगा। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 65 है, which of the following options is suitable to start the sentence below dash the better team, Australia lost the match against Bangladesh. यहाँ पर आपको देना है क्वेश्चन नंबर 65 का, तो option number C despite being, ठीक है, आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 66 है, I will finish this project in dash year, मैं ये जो प्रोजेक्ट कितने सालों में पूरा कर लूँगा, तो प्रोजेक्ट इन अ ईयर मतलब लगभग एक साल, ठीक है। Which of the given prepositions complete the following sentence correctly, the plane took dash at 30 A M. इनमें से कौन सा करेक्ट चूज हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन का ऑप्शन नंबर सी, यानी ऑफ, ठीक है, यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा 67 का। 68 है, which of the following option is correct passive from the sentence below, जो सेंटेंस दिया उसके अनुसार क्या करेक्ट है, maths does not interest me, तो इसमें राइट आंसर क्या होगा option number D, I am not interested in maths में, मतलब मैथ्स में इंटरेस्ट नहीं हूँ, maths does not interest me ये भी हो जाएगा, इसको करेक्ट करना, ठीक है। चलिए which is the best option in the following sentence, इनमें से कौन सा राइट है, uh, तो your health is deteriorating day by day as so you dash better see a doctor, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी होगा had, you had better see a doctor. उसके बाद 70 है, लास्ट क्वेश्चन है, which of the following words means both to tolerate and an animal, इसमें आप यहाँ पर बताना है आ, किसके लिए है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा डी बी है, ठीक है, यहाँ पर आपको लिख लेना है। तो ये सारे आंसर्स हमने देखे Class 10th के NAS सर्वे के जो आपको पूछे गए हैं, राष्ट्रीय सर्वेक्षण 2021 जो यहाँ पर है। सेकंड प्रैक्टिस टेस्ट पेपर था, इसके पहले हम फर्स्ट भी देख चुके हैं, इसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, प्लेलिस्ट में सारे वीडियोस ऐड है। सबसे पहले चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले, जिससे आपके सभी फ्रेंड्स की हेल्प हो, और साथ ही साथ सारे दोस्तों को शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें। इसके साथ ही आपके बाकी के सब्जेक्ट्स के भी सेकंड टेस्ट पेपर जो है उसका सॉल्यूशन भी आपको बहुत जल्द चैनल पे मिल जाएगा, इसलिए चैनल पे बने रहे और वीडियो को शेयर जरूर करें।
चलिए मिलते हैं वीडियो में। वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर ले। Thanks for watching.